अच्छा, आज की जो वीडियो है ना वो मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस से बेस्ड है। ये बात आज से तीन से चार महीने पुरानी है और मैं बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट था कि मुझे तो यार काफ़ी टाइम हो गया है ट्रेटिनोइन को यूज़ करते हुए, तो मैं इसको अच्छे से यूज़ करना चाहता था और एनहांस कर दी मैंने इसकी क्वांटिटी। ना हुआ क्या, जब मैंने क्वांटिटी को एनहांस कर दिया तो शुरुआत में तो सब कुछ सही रहा, मतलब शुरुआत के एक या दो दिन तो सब कुछ सही रहा, लेकिन तीसरे दिन से मेरी स्किन ड्राई होने शुरू हो गई। और क्योंकि मैं ओवर कॉन्फिडेंट था तो इस चक्कर में मेरी स्किन ड्राई होती गई और उस पर छोटे छोटे ब्रेकआउट्स निकलने शुरू हो गए, जैसे कि आप बीरोल पे देख सकते हैं। अब यहीं पे इत्तेफाक की बात यह है कि उसी दिन मेरे पास कॉल आता है एक ब्रांड का और उन्होंने मुझसे बोला कि तुम्हें जाना है हैदराबाद और हैदराबाद में जाके शूट करना है। अब मुझे ये बात अच्छे से पता थी कि भाई पिंपल आ गए हैं और मेरी स्किन का जो बैरियर है, अच्छा बैरियर ये चीज़ होती है जिसे आप छू सकते हैं, ये बेसिकली आपको बाहरी पोल्यूशन से और जर्म्स से बचाता है। तो मैंने कह दिया हाँ। अब इत्तेफाक की बात यह भी है कि जिस दिन मैंने हाँ कहा उससे चार दिन के बाद यानी कि पाँचवें दिन मेरा शूट था। और शूट पे हर किसी को पता है अच्छा दिखना होता है, तभी आपको यार पैसे वैसे मिलते हैं, वरना तो वो लोग कह देते हैं यार इसकी शक्ल देखो कैसी हो रही है, लाल बंदर हो रखा है, ये पिंपल्स हो रखे हैं इसके, कहाँ से हम इसके साथ काम कर लेंगे। तो प्रॉब्लम ये आ गई मेरे पास। मैंने कह तो दिया हाँ, लेकिन मेरे पास समय था सिर्फ चार दिन का। तो कैसे मैंने अपने स्किन के बैरियर को सही करा वो मैं आपको बताता हूँ। सो अगर आप में से किसी के भी लालपन आ रखा है या फिर redness है या स्किन का बैरियर बहुत ज़्यादा पतला हो गया है तो आप सेम रूटीन फॉलो कर सकते हैं ताकि आपको मैक्सिमम बेनिफिट हो। और मेरे पास तो डेडलाइन थी आपके साथ, I am pretty sure आप में से most of you don't have the deadline. So मैंने सबसे पहला काम क्या करा, ऑब्वियसली बात है जो मेरा और <laughs> ओवर कॉन्फिडेंस था ट्रेटिनोइन को लेकर वो तो चूर चूर हो गया। मैंने कहा बेटा ये एक मेडिकेटेड इंग्रेडिएंट है और ये तुझे उतना ही लगाना जितना कि तू over the period of time तू लगाता आ रहा है, क्योंकि इससे ऊपर जाएगा तो तेरी स्किन को सहना पड़ेगा जो कि दिख रहा है। तो मैंने क्या काम करा, उस दिन तो मैंने नहीं लगाया, कुछ नहीं लगाया, और मैंने सिर्फ और सिर्फ, मुझे आज भी याद है ये बात तीन महीने पुरानी है, ठीक है, और मैंने रात में मुंह धोया और रात में मुंह धोने के बाद मैंने वैसलीन लगाना शुरू किया। Simple and plain Vaseline, that's it. यहाँ पर हमारी की स्ट्रेटेजी आती है। सबसे पहला काम और सबसे पहला दिन जो शुरू होता है वो यहाँ से शुरू होगा। जब मैं सुबह उठा तब मैंने देखा कि मेरी जो स्किन है थोड़ी सी सूद आउट हो चुकी थी रात भर में, क्योंकि मैंने सिर्फ और सिर्फ वैसलीन लगाया था। मैंने कहा अच्छा ठीक है, अब इन पिंपल्स को कैसे सही करूं और ये ड्राइनेस जो आ चुकी है उसे कैसे सही करूं, क्योंकि ऑब्वियसली बात है अगर पिंपल्स हैं तो इतना सा पिंपल भी दिखता है कैमरे के ऊपर, क्योंकि कैमरा बहुत बड़ा होता है यार उनका, वो इतना सा पिंपल भी दिख जाएगा। तो ये प्रॉब्लम थी। तो मैंने क्या काम करा, मैंने एक माइल्ड क्लिनजर लाया। मैं इसका क्लिनजर का नाम है, आप नोट भी कर सकते हैं, सेटाफिल। सेटाफिल का माइल्ड क्लिनजर लाया और इसके ऑल्टरनेट्स भी आते हैं, जैसे कि सिंपल का एक क्लिनजर आता है या फिर आप सेरावी के नाम से भी बहुत अच्छे क्लिनजर आते हैं। तो माइल्ड क्लिनजर लाया मैं अपने लिए, अपने मुंह को साफ करने के लिए। तो मॉर्निंग में मैं माइल्ड क्लिनजर से अपना मुंह साफ करता और उसके बाद डायरेक्टली मैं सिंपली वैसलीन लगा लेता।
वैसलीन कौन सी, बहुत सारे ऑप्शंस आते हैं। जो कोकोआ बटर वाली वैसलीन आती है क्योंकि वो थोड़ी थिक होती है, उसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी थिक होती है। अब इस फेज में लोग गलती यहाँ पे ही करते हैं, जब उनको बोला जाए कि भाई मॉइस्चराइज करो तो वो कोई सा भी मॉइस्चराइजर उठा के लगाने लगते हैं। और गलती एक और करते हैं <laughs> वो ये होती है कि वो एक्टिव इंग्रेडिएंट बेस्ड मॉइस्चराइजर लगाने लगते हैं, जैसे कि सैलिसिलिक एसिड बेस्ड कोई मॉइस्चराइजर हो गया या नाइसिनामाइड बेस्ड मॉइस्चराइजर हो गया। भाई एक बात समझो यार, तुम्हारी स्किन अभी वैसी हालत में नहीं है कि एक एक्टिव इंग्रेडिएंट सह सके, तो तुम्हें एक प्लेन एंड सिंपल मॉइस्चराइजर की जरूरत है। मैंने भी वही काम करा, प्लेन एंड सिंपल मॉइस्चराइजर से मैं अपने फेस को मॉइस्चराइज करता और मैंने इनफैक्ट सनस्क्रीन तक नहीं लगाई। क्यों नहीं लगाई? अब आप लोग कहोगे कि भाई आप तो हमेशा कहते हो हर वीडियो में सनस्क्रीन लगानी ज़रूरी होती है, और होती भी है, लेकिन ये मेरे लिए एक ट्रेड गेम था भाई कि मुझे अपनी स्किन पहले सही कर लूँ, बाद में मैं इसे बचाता रहूँगा। तो मेरे लिए प्रायोरिटी पहले मेरे स्किन बैरियर था। तो उस केस में मैंने क्या काम करा, सनस्क्रीन भी नहीं लगाई उन चार दिनों में। जी हाँ, क्योंकि सनस्क्रीन भी और इरिटेट कर सकती है। यू नेवर नो कि सनस्क्रीन का कौन सा इंग्रेडिएंट आपको इरिटेट कर दे और स्किन को। ठीक है, अगला दिन में हमने फेस वॉश कर लिया। अब पूरे दिन में मैं क्या काम करता, हर तीन घंटे के बाद दोबारा से वैसलीन रीअप्लाई करता। और मैं इसको एक स्टेप और फर्दर ले गया। मैं फार्मेसी गया और फार्मेसी पे आ, आपको ग्लिसरीन मिल जाती है बॉटल में ना, छोटी सी बॉटल आती है ग्लिसरीन की, आप बोलोगे तो वो दे देंगे। तो ग्लिसरीन की बॉटल भी ले आया और इमोलिन करके एक हाइड्रेटिंग मॉइस्चराइजर आता है, बहुत ही अच्छा मॉइस्चराइजर है। I don't know कि अब मिलता है या नहीं मिलता, लेकिन अभी तीन महीने पहले तो भाई मुझे मिल गया था। वो अच्छी फार्मेसी पे जाओगे तो मिल जाएगा, छोटी मोटी पे जाओगे तो नहीं मिलेगा। सो दैट्स द थिंग. मैं इमोलिन और जो मैंने आपको बताया ग्लिसरीन, ये दोनों चीज़ें लेके आ गया। अब क्या होता है, मैं हर दो घंटे के बाद वैसलीन लगाता प्लस थोड़ी सी ग्लिसरीन भी लगा देता जहां पर मुझे लगता कि भाई बहुत ज़्यादा रेड हो रहा है या पिंपल बहुत ज़्यादा है। इसके साथ ही रात को सोने से पहले मैं यहाँ पर जो फेस वॉश है अगेन वही वाला जो मैं क्लिनजर यूज़ कर रहा था वही फेस वॉश को यूज़ करता। अच्छा, यहाँ पे बहुत सारे लोग कंफ्यूज भी जाते हैं कि भैया हमें ये बताओ कि फेस वॉश और क्लिनजर में फ़र्क क्या होता है। देखो, जो फेस वॉशेज होते हैं ना वो अंदर तक, थोड़ी ज़्यादा अंदर तक पेनिट्रेट करते हैं। उनका एम ये होता है कि आपके ऑयल्स को स्ट्रिप आउट करके आपको एक बेहतर लुक देना, एक्सेस ऑयल को हटाना। वही क्लिनजर जो है ऊपरी जो ऊपरी ये जो सतह होती है उस पर काम करता है। तो हमें ऐसा फेस वॉश नहीं चाहिए इस दौरान जो आपको और हर्ट करे आपकी स्किन को। तो यहाँ पर मैंने नॉर्मली सेटाफिल वाला जो क्लिनजर था उससे अपना फेस को वॉश करा एंड मैंने सिंपली वैसलीन लगाई, थोड़ा सा जो मैं लाया था ग्लिसरीन उसको लगा के मैं सो गया। अगला दिन आता है, अगला दिन को यहाँ पर मैंने एक चीज़ करी, यहाँ पर मैंने सेटाफिल को भी इस्तेमाल नहीं करा। मैं एक चीज़ का एडेड एडवांटेज लेना चाहता था, वो क्या है? वो आपके नेचुरल ऑयल्स। जी हाँ, आप में से हर किसी को पता होगा कि आपके स्किन से नेचुरल ऑयल निकलता है जो आपके स्कैल्प पे भी आता है और आपके मुंह पे भी आता है। तो मैं उसका एडेड एडवांटेज लेने के लिए मैंने अपना मुंह सिर्फ ल्यूक वार्म वाटर से वॉश करा एंड देन उसके ऊपर अगेन वैसलीन लगाई। और यहाँ पर दूसरे दिन को मैंने ग्लाइकॉल की जगह, जो ग्लिसरीन है उसको ग्लाइकॉल बोलते हैं, ग्लाइकॉल की जगह यहाँ पर मैंने एमोलिन जेल का इस्तेमाल करा।
जो कि मैंने आपको बताया। अब मैं यहाँ पे डबल प्रोटेक्शन दे रहा था अपनी स्किन को। वैसलीन एक तरह से थोड़ा सा थिक मॉइस्चराइजिंग प्रॉपर्टीज के साथ आती है एंड जो इमोलिन है वो एक अच्छा सपल लुक देता है और आपकी ऊपरी सतह है उसे एकदम प्रोटेक्ट करके रखता है, उसको हाइड्रेट करके रखता है। हर दो घंटे के बाद अगर मुझे ड्राइनेस लगती तो मैं यही सेम प्रोसेस रिपीट करता। और रात को सोने से पहले भी मैंने उस दिन बिल्कुल अपना मुंह सिर्फ और सिर्फ ल्यूक वार्म वाटर से धोया। मैंने किसी भी तरह का साबुन यूज़ नहीं करा, मैंने किसी भी तरह का फेस वॉश यूज़ नहीं करा, यहाँ तक कि क्लिनजर का भी यूज़ नहीं करा। ठीक है, तो ये चीज़ नोट करनी है आपको। नंबर तीन, जितने भी ये खुजली होती है हमारे अंदर की, भाई हम विटामिन सी भी लगा लें, हम सैलिसिलिक एसिड भी लगा लें, हम पेप्टाइड्स भी लगा लें, हम ये भी लगा लें, वो भी लगा लें, भाई आपकी स्किन अभी उस कंडीशन में है ही नहीं कि आप हर एक चीज़ को एक्सपेरिमेंट लैब बना दो अपने फेस के ऊपर। सो ये चीज़ नहीं करनी है आपको। और मैंने भी यही, मुझे तो खैर पता था, खैर मैंने ये चीज़ नहीं करी, लेकिन काफ़ी लोग इंट्रीग हो जाते हैं, ओवरवेल्म्ड हो जाते हैं कि यार ये जो स्किन है ना वो सही नहीं हो रही है, क्या पता इससे सही हो जाए, क्या पता उससे सही हो जाए। नहीं, जितना बेसिक्स की तरफ आप रहोगे ना उतना ज़्यादा सेफ रहोगे। बेसिक्स क्या कहते हैं, अगर आपको कोई चीज़ redness दे रही है, पहली बात तो उसे डिसकंटिन्यू कर दो और मॉइस्चराइजिंग शुरू करो उस चीज़ की। मैंने भी वही करा। तीसरा दिन आया, सुबह को मैंने सेटाफिल का यूज़ करा, क्योंकि भाई दो दिन बहुत ज़्यादा हो जाते हैं अगर आप मुँह ना धो तो। तो यहाँ पर मैंने सेटाफिल का इस्तेमाल करा एंड देन अगेन वैसलीन और हमारा इमोलिन, इन दोनों का मिक्सचर को लगाता मैं अपने फेस के ऊपर हर दो से तीन घंटे के बाद, और यही प्रोसेस मैंने रात को फॉलो करा। चौथे दिन तक आते आते ना मेरी स्किन अच्छी हो गई थी, आई मीन लाइक पहले से काफ़ी ज़्यादा बेटर हो गई थी। पूरी तरह से ड्राइनेस नहीं गई थी, लेकिन आप कह सकते हैं कि मेरा फेस शॉर्ट रेडी था। शॉर्ट रेडी से मेरा मतलब है कि हाँ, मैं एटलीस्ट कैमरे के सामने खड़ा हो सकता था और कोई मुझे ये नहीं बोल सकता था कि तुम्हारे फेस पे ये हो रहा है। नहीं, मैंने इस कदर अपने फेस को सही कर दिया था। लेकिन सही करने का जो रास्ता होता है ना वो बहुत सिंपल होता है, लेकिन हम ही उसे कॉम्प्लिकेट कर देते हैं। ये प्रोडक्ट लगाएं, वो प्रोडक्ट लगाएं। मैंने बहुत सिंपल रखा। इसके साथ ही मैंने कुछ और चीज़ें भी करी जो मेरे फेस को एनहांस करे, जैसे कि सबसे पहले अपने डाइट में मैंने पानी का इस्तेमाल खूब करा शुरुआती दिन से। क्यों? क्योंकि मुझे पता था कि मैं एक तरह से पानी ही पिला रहा हूँ अपने स्किन को, चाहे फिर वो बाहरी तौर पर हो या फिर अंदरूनी तौर पर। तो मैंने एम करा तीन से चार लीटर पानी मैं पीऊंगा। दूसरी चीज़, मैंने यहाँ पर फलों का इस्तेमाल बढ़ा दिया। फल कौन से? जैसे कि तरबूज या फिर आपकी मौसमी, या फिर आप इस कंडीशन में ले सकते हैं खरबूजा, जिसमें वाटर का कंटेंट काफ़ी ज़्यादा हाई रहता है। इससे क्या होगा, एक तो पानी भी आपके शरीर में रहेगा, अंदरूनी तौर पे भी आपकी जो स्किन है वो हाइड्रेट रहेगी और बाहरी तौर पे तो आप कर ही रहे हैं। नंबर तीन, यहाँ पर मैंने ना हर रोज़ सात घंटे की नींद ली। If I am not wrong, सात से आठ घंटे की नींद ली। आई नो ये अभी के लिए थोड़ा ज़्यादा हो गया मेरे लिए, लेकिन उस टाइम पर मैं चाहता था कि मैं मैक्सिमाइज कर दूं अपनी रिकवरी को, तो मैंने उसी पर अच्छे से काम करा। क्योंकि ऑब्वियसली आपकी जो स्किन है वो तभी रिकवर होती है जब आप रेस्ट करते हैं, यानी कि स्लीपिंग स्टेट में होते हैं। सो मैंने उस पीरियड को मैक्सिमाइज करने के लिए ये चीज़ों का सहारा लिया। अपने डाइट में पानी का बढ़ा दिया इंटेक, फलों का इंटेक बढ़ा दिया और अपने स्लीप पर ध्यान दिया, along with all the things जो मैंने आज आपको बताई है। तो अगर आप इस चीज़ से सफ़र कर रहे हैं, फ़र्ज़ करें कि आपने कोई नया फेस वॉश लगाया, उससे आपको redness हो गई, पिंपल्स आ रहे हैं, do the exact same process. आपने कोई विटामिन सी यूज़ करा, उसके बाद आपको पिंपल्स आ रहे हैं, आपका स्किन का बैरियर थोड़ा खराब हो गया है, redness आ रही है, do exactly what I told you.
कोई आपने सैलिसिलिक एसिड बेस्ड या ट्रेटिनोइन बेस्ड प्रोडक्ट यूज करा, do exactly what I just told you and you won't believe कि आपका स्किन का बैरियर एकदम से सही हो जाएगा। एकदम से तो नहीं, like it will take around 5 to 6 days, complete 5 to 6 days along with the all the process जो मैंने आपको बताया है। Alright, this is a really good way and a very cheap way to achieve a good skin barrier. Thank me later. <laughs> Anyways, तो इस तरह से मैंने अपना शूट करा। शूट की फोटोज आप देख सकते हैं, इस तरह का शूट रहा। शॉट के दौरान भी I can feel the dryness because जब मेकअप लगता है तो आपकी स्किन ड्राई तो होती है ना। एक चीज़ और कहना चाहूँगा, इस दौरान कोई भी तरह का मेकअप, जो लड़कियां मेरी वीडियोस देख रही हैं, please avoid having makeup during your skin repair, क्योंकि यहाँ पर अगर आप मेकअप लगा लोगे अपनी शक्ल के ऊपर तो आपकी जो स्किन है ना वो अच्छे से हील नहीं हो पाएगी। तो पहले हील कर लो, देन बाद में सुंदर दिख लेना, ठीक है ना। मैंने भी यही करा था। तो शॉट के दौरान I can feel the dryness but it went well. Anyways guys, अगर आपको कुछ सीखने को मिला, do hit the like button and subscribe and I will see you in the next video. Bye guys.